हे गाइस देखो एक हज़ार रुपये का स्टॉक मतलब वन थाउजेंड रुपीज़ का स्टॉक अगर आपको समथिंग थ्री हंड्रेड रुपीज़ के बाजू में देखने को मिला तो ये बहुत बड़ा डिस्काउंट होता है। मार्केट में इतना करेक्शन होना मतलब वो समझो कि काफ़ी बड़ा डिस्काउंट मिल चुका है। और इतना ज़्यादा गिरावट के बाद स्टॉक्स में बहुत कम ही मतलब ऐसा हो सकता है कि गिरावट और देखने को मिले। पहले समझ लेते हैं कि कंपनी किसके लिए काम करती है। कंपनी जो है डायमंड एंड ज्वेलरी के लिए कंपनी काम करती है, डायमंड वगैरह के लिए। और आपको पता ही है कि डायमंड का जो क्रेज़ चल रहा है आजकल के डेट में बहुत ज़्यादा लोग जो हैं गोल्ड की तरफ से डायमंड की तरफ शिफ्ट होना स्टार्ट हो रहे हैं। हालांकि अमेरिका वगैरह में अगर आप देखोगे तो ज़्यादातर जो है वो लोग लग्जरी प्रोडक्ट खरीदने की कोशिश करते हैं। जो भी मतलब कुछ भी आप खरीदते हैं वो लोग तो उसमें डायमंड होना चाहिए भाई। मतलब सब लोगों का एक अलग टाइप का मतलब मैं आपको बोलूँगा कि चॉइस होता है, किसी को हम गलत नहीं बोल सकते, है कि नहीं। और ऊपर से साथ साथ मतलब समझ सकते हो कि ये जो ब्यूटी प्रोडक्ट वगैरह होता है उसको भी ये कंपनी बेचती है। मतलब जब कस्टमर बन जाते हो तो आप उनको कुछ भी बेच सकते हो। जैसे एप्पल क्या करता है, पहले फ़ोन बेचता है, टैब बेचता है, पोर्ट बेचता है, फिर ये सब बहुत सारी चीज़ें जो है बेचना स्टार्ट कर देता है, ऐसा होता है। तो ये सारी कंपनी यहाँ पर देख सकते हो आजकल के डेट में जहाँ तक फेस्टिवल सीजन आता है और लग्जरियस लग्जरियस वॉच भाई जो लाखों में आता है, हज़ारों में नहीं आता, लाखों में आता है। तो ये सारे प्रोडक्ट जो है कंपनी बेचती है। आपको समझ में आ गया होगा कि कंपनी आखिर करती क्या है। लग्जरियस प्रोडक्ट में कंपनी डील करती है, चाहे वो घड़ी हो, अंगूठी हो या चेन वगैरह हो, तो मतलब जो महंगी महंगी चीज़ें होती है उस तरीके से कंपनी जो है ये सारी चीज़ों में डील करती है। उसके साथ साथ कंपनी का जो प्रेजेंस है वो पूरे वर्ल्ड में है। थर्टी कंट्री मतलब समझो कि हर जगह की हर जगह को कंपनी कवर करने की कोशिश कर रही है, हर जगह को देख लीजिए, पूरे वर्ल्ड को। और ये जो जो इंडिया और चाइना आपको दिख रहा है पूरी तरीके से ब्लू में आपको दिख रहा है पूरी तरीके से, ये क्यों ऐसे किया गया है, क्यों? तो ये जो कंपनी है सब कुछ इंडिया में चाइना में बनाती है। इंडिया में चाइना में, क्योंकि भाई देखो चाइना हर चीज़ को बनाने के लिए तैयार है, सब कुछ बनाने के लिए तैयार तैयार है। हालांकि इंडिया भी अगर आप देखोगे तो इंडिया में भी आजकल के डेट में सब कुछ होना स्टार्ट हो रहा है। तो ये जो ब्लू कलर से आपको बताया जा रहा है ना, तो ये दोनों कंट्री जो है चीज़ों को बनाती है कंपनी के लिए, और कंपनी जो है इसको पूरे वर्ल्ड में ले जाकर बेचती है। इस वजह से इसको यहाँ पर ब्लू से सेट किया गया। वही चीज़ यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, देख सकते हो manufacturing countries India and China. यहाँ पर देख सकते हो सोर्सिंग कंट्री आपको बताया जा रहा है, बहुत सारे हैं, मतलब भाई समझो बहुत ज़्यादा, हर जगह जगह अपना प्रोडक्ट ले जाकर बेचती है। कौन सा ऐसा जगह है जहाँ पर कंपनी ने अपना छाप नहीं छोड़ा। ये कंपनी के कुछ ब्रांड है, कुछ कंपनी है, इसके अंदर जो है ये अपना प्रोडक्ट वगैरह बेचती हैं। बी टू सी ये काम करते हैं। हर जगह अगर आप देखोगे तो लिखा हुआ है ई कॉमर्स वगैरह, जहाँ पर भी लिखा हुआ, चाहे जो भी बी टू सी मतलब बिजनेस टू कस्टमर, ये लोग चीज़ों को बनाते हैं और डायरेक्ट कस्टमर तक पहुंचाते हैं। तो कस्टमर से ये लोग कितना भी चार्ज कर सकते हैं, लेकिन बी टू बी में आप ज़्यादा चार्ज नहीं कर सकते। ये भी एक बिजनेस है, ये भी एक बिजनेस है। तो ये बोलेगा भाई मैं तुमसे क्यों खरीदूँ, मैं किसी और से खरीद लूँगा, तो ये बेचने के चक्कर में खरीद लेगा, ठीक है। और बी टू सी में क्या होता है कि भाई बी मतलब बिजनेस, एक दो चार बिजनेस रहेंगे, लेकिन पब्लिक हज़ारों लाखों करोड़ों है। भाई तुम नहीं खरीदोगे तुम तो कोई और खरीदेगा, वो नहीं खरीदेगा तो कोई और खरीदेगा। जैसे एक टेन थाउजेंड का मोबाइल होता है और एक एक लाख का मोबाइल होता है, तो लोग एक लाख का भी मोबाइल खरीदते हैं, एप्पल है कि नहीं है, छोटा मोबाइल भी खरीदते हैं। तो ये ये जो लोग होते हैं ना, ये लोग मतलब लग्जरियस टाइप के लोगों को टारगेट करते हैं। थर्टी परसेंट ऑफ के साथ जो है अभी डिस्काउंट यहाँ पर दिया जा रहा है। आप सारी चीज़ों को इनके वेबसाइट वगैरह पर जाके देख सकते हो, कौन से कौन से प्रोडक्ट अवेलेबल हैं, ये सारी जानकारी यहाँ पर लिख सकते हो। ठीक है, आपको कितना ख़रीदना है, शॉप करना है, ये सारी चीज़ें ये लोग आप लोगों को बताया जाएगा, यहाँ पर देख सकते हो। कंपनी के बारे में कुछ फंडामेंटल जानकारी ले लेते हैं। कंपनी 5554 करोड़ का है कंपनी। उसके साथ साथ अगर आप देखिएगा यहाँ पर नीचे में कंपनी का पी आपको बताया जा रहा है फोर्टी सिक्स, पी भी आपको बताया जा रहा है नाइन के बाजू में, फेस वैल्यू दो का है, डिविडेंड आपको कंपनी देती है one point seven eight percent, मतलब कंपनी के पास काफ़ी अच्छा कैश भी है, तभी तो कंपनी आपको डिविडेंड दे रही है। और साथ में 93 करोड़ का डेट है। देखो 5000 करोड़ की कंपनी है, उसके सामने 93 करोड़ का डेट कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, बहुत ओके है। बुक वैल्यू 35 का आपको बताया जा रहा है, कैश यहाँ पर देख सकते हो 39 करोड़ का है। और साथ में यहाँ पर बताया जा रहा है कि return on capital employed, return on equity कितना और कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ कितना आपको बताया जा रहा है। तो ये कंपनी के बारे में एक बेसिक फंडामेंटल जानकारी जो पता होना चाहिए। अब ये जो कंपनी है दो बड़े बड़े दिग्गज के पोर्टफोलियो में है, एक विजय खेड़िया और एक आशीष कचोलिया जी के पोर्टफोलियो में है। दोनों के पोर्टफोलियो में करोड़ों का शेयर पड़ा हुआ है। कंपनी के बारे में sales, profit growth, return on equity, return on capital employed देखोगे तो अब जो है धीरे धीरे बाउंस बैक लेना स्टार्ट कर रहा है। और एक चीज़ जो पब्लिक तक पहुंचना चाहिए वो ये है कि प्रमोटर्स के पास जो हिस्सेदारी थी, देखेंगे सितंबर का हम देखेंगे, ठीक है, तो प्रमोटर्स के पास जो 57 परसेंट था, 57.90 अभी भी है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। फॉरेन वाले के पास पहले इनके पास केवल 10 परसेंट ही था, अभी देखोगे रिसेंट क्वार्टर में, मतलब अभी कब, सितंबर में इन्होंने 10 परसेंट हिस्सेदारी बढ़ाई, मतलब टोटल हो गया 20 परसेंट। देखा आप लोगों ने कि मतलब फॉरेन वाले ने किस तरीके से हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाई है, क्योंकि ये स्टॉक थाउजेंड रुपीज़ का stock something three hundred rupees के बाजू में देखने को मिल रहा है, इस वजह से। और एक ने खरीदा तो ठीक है, जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने भी काफ़ी बड़ा हाथ उठाया है यहाँ पर। देख लीजिए, कंपनी का नाम है Vaibhav Global Ltd. इसीलिए बोला जाता है कि कभी-कभी हमें शेयर का प्राइस नहीं, कंपनी देखना चाहिए। बहुत सारे कभी अच्छे कंपनी भी होते हैं जो गिर जाते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो ख़राब कंपनियाँ, अच्छे वाले कंपनी भी होते हैं। यहाँ पर देखिए फॉरेन इन्वेस्टर्स किस तरीके से खरीदारी कर रहे हैं। पिछले छः महीने का डेटा देखोगे तो अप एंड डाउन है। पिछले एक साल से देखोगे तो गिरावट यहाँ से हो रही थी, लेकिन अब यहाँ से गिरावट रुक चुका है, मतलब अब कंसोलिडेट कर रहा स्टॉक, स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा, कभी भी यहाँ से मतलब बहुत बड़ी तेज़ी आ सकती है और वही लोग प्रॉफिट कर पाएंगे जो जिन्होंने गिरते बाजार में पार्टिसिपेट किया है, या फिर जब Market कंसोलिडेट कर रहा था, मतलब ये स्टॉक जब कंसोलिडेट कर रहा था तब पार्टिसिपेट किया, तब उनको प्रॉफिट देखने को मिलेगा। अगर आप लोग सोच रहे हो और गिरावट हो जाए तो, तो मैं आपको बता रहा हूँ दो चार पाँच परसेंट की गिरावट बात की बात है। रिस्क और रिवॉर्ड अब जो है फेवर में है।
लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप अच्छे स्टॉक को रख रहे हो तो मैं आपको बोलूँगा निराश नहीं करेगा, केवल आपको जो है प्रॉफिट ही प्रॉफिट के ऊपर प्रॉफिट निकाल के देगा। शॉर्ट टर्म में तो विप्रो में भी गिरावट हुई है, इन्फोसिस में भी गिरावट हुआ है, I R C T C में भी गिरावट हुआ है, अच्छे अच्छे स्टॉक्स में गिरावट हुआ। तो शॉर्ट टर्म शॉर्ट टर्म होता है, लंबे समय के लिए सोचना चाहिए। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कीजिए और उसके बाद कुछ कीजिएगा, क्योंकि भाई ये सारी चीज़ें आपको कोई एडवाइस या रिकमेंडेशन नहीं होता। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।